Yuwam की हाई लेवल वोकेबुलरी class में आप सभी स्टूडेंट्स का पुनः स्वागत है। आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड लेने जा रहे हैं और ध्यान दीजिए, कुछ लोग किसी कार्य को करने में बहुत ही दक्ष होते हैं, निपुण होते हैं। हम कह सकते हैं वो उसको काम को करने में काफ़ी एक्सपर्ट है और प्रवीणता के साथ वो काम कर सकते हैं। तो ऐसे लोगों की जो काम करने की जो कला है, जो उनकी दक्षता है, ऐसे गुण के लिए हम कौन-कौन से वर्ड यूज करते हैं। तो इसके लिए जैसा आपने एक शब्द सुना होगा, बेसिक लेवल वर्ड, एक्सपर्ट होना, यानी किसी भी काम में जब कोई व्यक्ति पूरी तरीके से प्रवीण है, दक्ष है, निपुण है, यानी उसे वह काम बहुत अच्छे से कर सकता है, यानी वह व्यक्ति उस काम को करने में स्किलफुल है। क्लियर? तो ऐसे शब्दों के कौन-कौन से एडवांस्ड लेवल वर्ड्स हो सकते हैं। तो देखिए, स्किलफुल एंड एक्सपर्ट, ये शब्द आपने पहले सुना हुआ होगा निश्चित रूप से। इन दोनों शब्दों के एडवांस्ड लेवल वर्ड्स यानी हाई लेवल वोकेबुलरी के हिसाब से कौन-कौन से शब्द हो सकते हैं। इनमें एडेप्ट, स्पेलिंग देखिए A D E P T, ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि एक शब्द और भी होता है A D A P T, पर दोनों के मीनिंग में बहुत बड़ा अंतर है। यहां पर ये एडेप्ट स्किलफुल या एक्सपर्ट से संबंधित है। नेक्स्ट है adroit, deft, dexterous, apt, nimble, astute, proficient, ingenious and virtuoso. Skilful and expert ये बेसिक लेवल शब्द है जो आप में से अधिकांश विद्यार्थियों को आते होंगे। लेकिन जब हम, आ, एडवांस लेवल वोकेबुलरी की बात करें या competitive examinations SSC, CDS, NDA, CLAT, CAT, Bank PO या यूपीएससी के अदर एग्जामिनेशंस की बात करें और आप कोई अच्छा स्टैंडर्ड लिटरेचर पढ़ना चाहें तो जनरली इस तरीके के वर्ड्स अलग-अलग कार्य में जो व्यक्ति दक्ष है, निपुण है, प्रवीण है, उन लोगों के लिए सिचुएशन के अकॉर्डिंग इन शब्दों का प्रयोग किया जा सकता है। तो पहले बेसिक लेवल वर्ड के मीनिंग हम लोग देख लें। स्किलफुल ऑफ ए पर्सन यानी गुड एट डूइंग समथिंग, जब कोई व्यक्ति किसी काम को करने में काफी अच्छा है, specially something that needs special ability और ट्रेनिंग, खासतौर से ऐसा कोई काम जिसको करने के लिए कोई विशेष ट्रेनिंग की जरूरत हो, विशेष योग्यता की जरूरत हो, उस काम को करने में अगर कोई व्यक्ति अच्छा है तो उसे हम लोग दक्ष कहते हैं, निपुण कह सकते हैं। वो उस काम को करने में पूरी तरीके से कुशल है। सॉरी, कुशल तो ऑलरेडी लिखा है, पर यहां पर हम इसको निपुण कह सकते हैं, निपुण।
और कई बार इसको हम लोग हिंदी में प्रवीण भी कह सकते हैं। आपने कुछ लड़कों का नाम सुना होगा प्रवीण, वो इसीलिए रखा जाता है कि इसकी जो कहना चाहिए मीनिंग है वो सकारात्मक मीनिंग देता है। तो जब लोगों की बात करें, कोई व्यक्ति ऐसा किसी कार्य को करने में जिसमें किसी ट्रेनिंग की जरूरत हो, योग्यता की जरूरत हो, उस काम को करने में अगर वह दक्ष या कुशल है तो स्किलफुल है। सेंटेंस है your success in business depends on skilful management, कि व्यवसाय में यानी बिजनेस में आपकी सफलता आपके स्किलफुल मैनेजमेंट पर निर्भर करती है। कितने दक्षतापूर्वक आप उसका आ, कहना चाहिए कि प्रबंधन करते हैं। आफ्टर ट्रेनिंग, ट्रेनिंग के बाद she became very skillful at drawing, कि ट्रेनिंग के बाद ड्राइंग में जो पेंटिंग वगैरह करते हैं उसमें बहुत ही स्किलफुल बन गई। सो स्किलफुल के बाद अगला जो बेसिक लेवल वर्ड है वह है एक्सपर्ट। मीनिंग है स्किल्ड और हैविंग स्पेशल स्किल और नॉलेज, कि किसी सब्जेक्ट की, किसी कार्य की उसको कुछ स्पेशल नॉलेज है, उसको कार्य करने में कुछ उसमें स्पेशल स्किल्स है, यानी वह उस व्यक्ति को करने में बहुत दक्ष है, होशियार है, प्रवीण है। हिंदी में आप अलग-अलग सिनोनिम निकाल सकते हैं, लेकिन आप जब भी कोई नया शब्द सीखें तो बेसिकली अंग्रेजी में क्या मीनिंग दिया गया है उसी की सिचुएशन के अकॉर्डिंग उसका सही मीनिंग आता है। जैसे कि expert advice, expert guidance, expert opinion, expert supervision, expert adviser, expert driver, expert rider. Rider का मतलब घुड़सवार। तो आप एक्सपर्ट यानी घुड़सवार भी जब ट्रेनिंग लेगा तभी एक्सपर्ट बनेगा। अब इन स्किलफुल और एक्सपर्ट के एडवांस्ड लेवल वर्ड्स सीखते हैं। इनमें अगला एडवांस्ड लेवल वर्ड आपके सामने deft, D E F T, deft. हालांकि एक शब्द और होता है डी ए एफ टी, डाफ्ट, पर इसका मीनिंग बिल्कुल अलग तरीके से है। यहां पर डेप्ट का मीनिंग है skillful and clever at doing something. कोई भी काम को करने में जो बहुत स्किलफुल है और उस काम को करने में वह चतुर है, यानी दक्ष है, उस काम को करने में वह बहुत चतुर है। यह पहला मीनिंग है। देखते हैं very deft at handling awkward situation. जो बहुत ही ऑकवर्ड सिचुएशन है उनको डील करने में, उनको हैंडल करने में वो बहुत ही दक्ष है, निपुण है, एक्सपर्ट है। अगला sentence, he impressed the board members, he impressed the board members with his deft command of the English language. अब अगर किसी भाषा पर आपको बहुत अच्छा कमांड है, यानी बहुत दक्षता के साथ, निपुणता के साथ, प्रवीणता के साथ अगर उस भाषा को आप बोल सकते हैं, उसका प्रयोग कर सकते हैं, तो आप उस लैंग्वेज का डेप्ट कमांड रखते हैं। तो यहाँ पर deft command of the English language.
अगला मीनिंग है ऑफ ए पर्सन मूवमेंट, कोई व्यक्ति का चलना फिरना घूमना जो उसके मूवमेंट है उसको लेकर भी हम डेप्ट का यूज करते हैं। और मीनिंग है able to do something quickly and effortlessly, कोई भी काम करने में एफर्टलेसली कर सकता है, बिना प्रयास के कर सकता है और बहुत शीघ्रता से कर सकता है, यानी वह निपुण व फुर्तीला दोनों है। शारीरिक तौर पे जब कोई काम करते हैं तो फिर हम उसको फुर्तीला के रूप में निपुणता के साथ कह सकते हैं। जैसा कि सेंटेंस से आप और इसको अच्छे से समझ पाएंगे। He sketched, he sketched her with a few quick and deft strokes of the pencil. मान लीजिए जब किसी व्यक्ति का कोई स्केच बना रहा है तो बहुत ही निपुणता के साथ पेंसिल को वो इस तरीके से चलाता है और हाथ को जल्दी जल्दी मूवमेंट करता है, इसलिए लिखा पर्सन्स मूवमेंट। तो बहुत फुर्ती से और बहुत दक्षता के साथ उसने उसका स्केच बना दिया। तो अब यहां पर दोनों चीजें हैं, स्केच बनाने में उसकी जो एक्सपर्ट जो, अ, वो है उसके बारे में भी आ गया, और जो जल्दी से फुर्ती से वो जो स्केच बनाता है वो भी आ गया। तो दोनों मीनिंग छिपे हुए हैं यहाँ पर। जब कोई व्यक्ति अपने शारीरिक बहुत ही फुर्ती से काम करता है, साथ में वो काम करने की उसमें दक्षता भी है, तो हम लोग यहाँ पर डेप्ट का यूज करते हैं। तो इस सिचुएशन के हिसाब से आप इसे और अच्छे से याद रख सकते हैं। आइए अगला इसका एक सिनोनिम है एप्ट। एप्ट के यहाँ पर तीन मीनिंग है। पहला मीनिंग है क्विक टू लर्न और अंडरस्टैंड, कि किसी भी चीज को समझने में या फिर सीखने में जो बहुत तेज है, कुशाग्र बुद्धि है, दक्ष है, निपुण है किसी चीज को सीखने में, तो आप एप्ट कहते हैं। जैसे कि he is an apt student, he will certainly get the first rank, यानी वो बहुत ही कुशाग्र बुद्धि विद्यार्थी है, वह फर्स्ट रैंक निश्चित ही लेकर आएगा। पर अगला इसका मीनिंग है सूटेबल और appropriate for a particular situation और पर्पस, कि किसी पर्टिकुलर पर्पस उद्देश्य के लिए, सिचुएशन के लिए जो पूरी तरीके से उचित, सूटेबल है, अप्रोप्रिएट है, उपयुक्त है, तो भी एप्ट कह सकते हैं। जैसे कि देखिए एक सेंटेंस देखिए, कैप्टन कूल, कैप्टन कूल, ध्यान दीजिए, आप याद आएगा कि महेंद्र सिंह धोनी को कैप्टन कूल कहा जाता है। So Captain Cool was the apt name given to M S Dhoni, यानी महेंद्र सिंह धोनी को जो नाम दिया गया कैप्टन कूल, वो पूरी तरह से उपयुक्त है, उचित है, क्योंकि as he is very calm and cool by nature, क्योंकि वह स्वभाव से बहुत ही शांत है, बहुत ही सरीन है, गुस्सा नहीं करता, भावावेश में नहीं आता, तो वह कैप्टन कूल नाम दिया, उपयुक्त है, उचित है।
अगला sentence, the punishment should be apt for the crime, कि जो भी अपराध के लिए जो दंड दिया जाता है वो उस क्राइम के हिसाब से उपयुक्त होना चाहिए, यानी to be apt for the crime. अगर छोटा अपराध है तो कम सजा, अगर बड़ा अपराध है तो ज्यादा सजा। तो जो भी पनिशमेंट हो किसी क्राइम का वो पूरी तरह से उपयुक्त होना चाहिए। और अगला एक सेंटेंस है having tendency to do something, किसी भी काम को करने की कुछ लोगों की एक प्रवृत्ति होती है, एक टेंडेंसी होती है, उस काम करने के लिए तो वो प्रवृत्त होते हैं या उन्मुख होते हैं, तो वो भी एप्ट है। जैसे कि some members are apt to arrive late in the meetings, कि कुछ मेंबर्स मीटिंग में लेट आने की उनकी टेंडेंसी होती है, यानी उनकी प्रवृत्ति ही लेट आने की होती है। अगला sentence, all human beings are apt to suffer from the changing climate, कि जो वातावरण में, क्लाइमेट में जो बदलाव आता है उसमें कई बार शारीरिक तौर पे कुछ ना कुछ तकलीफ होती है, तो सभी लोग उसके लिए एप्ट यानी उसके लिए, अ, एक तरह से प्रवृत्त हो जाते हैं उस तरफ। उनमें ऐसी टेंडेंसी होती है कि वो जैसे जैसे क्लाइमेट बदलता है तो उनका शरीर की तक-, तकलीफ उन्हें होना शुरू हो जाती है। तो एक एप्ट बहुत अच्छा शब्द है। अगला शब्द है और ये शब्द है एस्ट्यूट। ये अभी हाल ही में SSC CDS में कई बार पूछा जा चुका है। Meaning of very clever, quick and skillful to see how to take advantage of a situation. आप ध्यान दीजिए, यहां पर एक बहुत ही मिक्स्ड सा मीनिंग है। किसी भी परिस्थितियों का फायदा उठाने के लिए कोई व्यक्ति बहुत ही दक्ष है यानी स्किलफुल है, साथ में बहुत ही क्विक है यानी जल्दी से उसका फायदा उठाता है, साथ में वो क्लेवर भी है। तो यहां पर क्लेवर, क्विक एंड स्किलफुल तीनों का यहां पर एक मिक्स्ड भाव है। इसीलिए हिंदी में मीनिंग के साथ-साथ कि से ज्यादा प्रायोरिटी हमको देना चाहिए उसका मीनिंग अंग्रेजी में देखने में। हिंदी में कह सकते हैं सयाना, होशियार, समझदार, चतुर। और यहां पर चूंकि क्लेवर है तो यहां क्लेवर और श्रूड भी इसके सिनोनिम हो सकते हैं एस्ट्यूट के। और एस्ट्यूट अपने आप में सिनोनिम हो सकता है skilful, expert, deft, adept, adroit. आइए सेंटेंसेस मैंने इस पर ज्यादा इसीलिए दिए हैं क्योंकि ये एक ही शब्द तीन मीनिंग का मिक्स्ड भाव दिखा रहा है, क्लेवर, क्विक एंड स्किलफुल। पहला sentence, his astute political understanding helped him rise to the post of the prime ministership, कि जो उसकी राजनीतिक सूझबूझ है, जो समझ है, जो उसका सयानापन है, जो उसकी चतुरता है, उसी के कारण से राइज यानी पहुंचा, प्राइम मिनिस्टर के पद तक वह राइज कर गया।
किसके कारण से? एस्ट्यूट पॉलिटिकल समझ, जो बहुत ही चतुर या सयाना या सूझबूझ वाली राजनीतिक समझ। नेक्स्ट सेंटेंस है, if Manmohan Singh had been an astute politician he might have stayed longer in power. कि अगर Manmohan Singh, basically Manmohan Singh was not, basically he was not a political leader, he was an economist, लेकिन राजनीति में बाद में आकर प्रधानमंत्री बने। यदि वो बहुत ही चतुर और सयाने पॉलिटिशियन होते तो और लंबे समय तक वो प्राइम मिनिस्टर यानी पावर में रह सकते थे, लेकिन वो एक चतुर या सयाने कहते हैं श्रूड पॉलिटिशियन नहीं थे। अगला सेंटेंस देखिए, Dhirubhai Ambani made a series of astute business decisions and became the richest man of the country. कि धीरूभाई अंबानी ने जो बहुत ही एस्ट्यूट बिजनेस डिसीजंस लिए, यानी बहुत ही होशियारी के साथ, समझ वाले साथ, जो क्लेवर भी थे डिसीजन, क्विक भी थे और स्किलफुल भी थे, और उन्हीं के कारण से वह देश के सबसे अमीर इंसान बने। तो उनके जो डिसीजन थे, जो बिजनेस डिसीजन थे, वो कैसे थे? एस्ट्यूट डिसीजन थे, यानी एस्ट्यूट का मतलब clever, quick and skilful decision थे। अगला sentence, your astute handling of difficult situation, situations can save you from many unnecessary problems. कि जो डिफिकल्ट स्थितियाँ हैं, यदि आप इसको बहुत ही होशियारी, चतुरता, सयानेपन और अगर दक्षता से अगर उसको हैंडल करें तो यह आपको बहुत सी समस्याओं से जो कि अनावश्यक है, अननेसेसरी हैं, उन प्रॉब्लम से आपको यह बचा सकता है, ये एबिलिटी आपकी बचा सकती है। और last sentence, only astute investors can earn more in stock market. Stock market को सामान्य बातचीत में शेयर मार्केट कहा जाता है। अगर आप बहुत ही चतुर, क्विक और स्किलफुल इन्वेस्टर हैं, यानी, अ, पैसे का निवेश करते हैं, तो ही आप स्टॉक मार्केट से पैसा कमा सकते हैं। अदरवाइज ज़्यादातर लोग जो चतुर नहीं है, क्विक नहीं है, एक्सपर्ट नहीं है, वो लोग नुकसान उठा जाते हैं स्टॉक मार्केट में। तो एक बहुत अच्छा शब्द एस्ट्यूट प्रतियोगी परीक्षाओं के हिसाब से आपने सीखा। अगला एडवांस्ड लेवल वर्ड स्किलफुल का है, दिस इज, uh, इंजीनियस। बहुत अच्छा शब्द है। एक इंजेन्यूअस भी शब्द है पर उसका मीनिंग बिल्कुल अलग होता है। क्लियर? तो यहाँ पर इंजीनियस, मैं आपको ये मिलते जुलते शब्द होमोनिम्स के नाम से अलग से मैं इन्हें कभी कराऊँगा। सो इंजीनियस, इंजीनियस का मतलब है जब व्यक्तियों के लिए ऑफ ए पर्सन यूज करते हैं, it means very clever, skillful and having innovative ideas, कि वह व्यक्ति बहुत ही क्लेवर है, स्किलफुल है और उसमें बहुत ही रचनात्मक इनोवेटिव आइडियाज। मैं यहाँ पर आपको थोड़ा एक प्रोनाउंसिएशन की बात करूँगा। एक्चुअली यहाँ पर एक शब्द है इनोवेटिव, इसको अधिकांश लोग इनोवेटिव बोलते हैं क्योंकि नाउन के रूप में हम लोग यूज करते हैं इस शब्द का। तो इसको अधिकांश लोग इनोवेशन बोलते हैं। It is not innovation, it is innovation. ये ओ एक ही तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है, इसी इनो, इनोवेशन से बनता है इनोवेटिव, जो कि इसका एडजेक्टिव है, इसलिए उसे इनोवेटिव नहीं बोलेंगे क्योंकि ये ओ यहाँ पर भी ए है। This is innovative. अगर आप सही प्रोनाउंसिएशन सीखना चाहते हैं तो yuwam की लर्न करेक्ट प्रोनाउंसिएशन इस बुक को आप खरीद सकते हैं और उसमें इसी तरीके के यानी वे शब्द जहां पर ओ का प्रोनाउंसिएशन ए किया जाता है उनकी एक सेपरेट लिस्ट मिलेगी ताकि आप उन्हें पढ़कर सही उच्चारण सीख सकें। तो ऐसे लोग जो क्लेवर हैं, स्किलफुल और हैविंग इनोवेटिव आइडियाज, उन्हें कहेंगे प्रवीण, चतुर, दक्ष, होशियार। सेंटेंस देखते हैं। He is very genius at finding ways to work more quickly, कि बहुत तेजी से काम करने में या करने के लिए वह जल्दी से बहुत ही चतुर होशियार रास्ते खोज लेता है। It is ingenious of you to arrange the program so precisely. ये अलग अलग कर लीजिएगा, एक शब्द नहीं है। सो प्रिसाइजली, स्पेस आएगा इसके बीच में, so precisely. So it is ingenious of you to arrange the program so precisely. Precisely मतलब बहुत ही सटीक और अच्छे तरीके से काम किया। प्रिसीजन एंड प्रिसाइज, प्रिसाइजली यहां पर एडवर्ब है कि जो प्रोग्राम आपने अरेंज किया, ये अरेंज की विशेषता बता रहा है, इतना ठीक तरीके से जो अरेंज किया, इसके लिए आप वाकई में बहुत ही चतुर हैं, होशियार है, प्रवीण है। अगला मीनिंग है ऑफ ए थिंग। जब किसी वस्तु की बात करें तो मीनिंग है क्लेवरली मेड और planned and involving new ideas and methods, कि कोई चीज को बहुत ही चतुरता से बनाया गया है, कोई योजना बहुत ही चतुरता से की गई है, साथ में उसमें नए आइडियाज और मेथड्स को भी इंक्लूड किया गया है। जैसे कि एक एग्जाम्पल देखिए, cell phone is a truly ingenious invention, कि जो सेल फोन आजकल जिसे मोबाइल फोन सामान्य बातचीत में कहते हैं, कि ये वाकई में एक इंजीनियस इन्वेंशन है, यानी बहुत ही चतुरतापूर्वक किया गई एक खोज है जो कहीं पर भी आप कहीं भी इससे बातचीत कर सकते हैं। सो इंजीनियस एक एडजेक्टिव है, इस इंजीनियस से नाउन बन जाता है इंजेन्यूइटी। इंजेन्यूइटी का मीनिंग है the ability to think of clever new ways of doing something, कि कोई काम करने के लिए बहुत ही जो क्लेवर जो नए तरीके हैं उनके बारे में सोचने में जो योग्यता रखता है उसे हम इंजेन्यूइटी कहते हैं। ये नाउन के रूप में प्रयोग किया जाता है। So ingenious is another good word which you can very well use for expert and skillful. Means जो व्यक्ति काम करने में दक्ष है, प्रवीण है, चतुर है, होशियार है, वह व्यक्ति इंजीनियस कहलाता है। अगला हाई लेवल वोकेबुलरी का शब्द है adept. आप याद रख सकते हैं डेप्ट अलग शब्द है और डाफ्ट बिल्कुल अलग शब्द है। इसका मतलब होता है जो मूर्ख व्यक्ति जो होता है, जिसमें बुद्धि कम होती है, पर डेप्ट जो चतुर है। यहां पर हमने शब्द किया है अडेप्ट, मीनिंग है good at doing something difficult, कि अगर कोई काम बहुत कठिन है, उस कठिन काम को करने में जो बहुत अच्छा है वो व्यक्ति, इसका मतलब क्या है, प्रवीण है, निपुण है उस कार्य को करने में, दक्ष है और साथ में एक शब्द लिखा पारंगत है, क्योंकि कठिन काम को जो बहुत अच्छे से कर लेता है वह व्यक्ति उस काम को करने में बहुत ही पारंगत है। सेंटेंस में आपको और अच्छे से समझ सकते हैं। पहला सेंटेंस आपके सामने, he is not very adept in finer arts of conversation, कि जो बातचीत की जो एक अच्छी कला है उसके अंदर वो बहुत चतुर नहीं है, निपुण नहीं है, यानी वो अच्छे से बातचीत करने की कला में दक्ष नहीं है। अगला sentence, Radha is really very adept in making other people feel at their ease, कि सामने वाले व्यक्ति को बहुत आरामदायक महसूस कराने में राधा वाकई में बहुत ही एडेप्ट है, बहुत ही निपुण है, बहुत चतुर है, यानी सामने वाले व्यक्ति बहुत ही कंफर्टेबल महसूस करता है उनके साथ। अगला sentence, a leader must be very adept at keeping his private life out of media, कि एक नेता को, खासतौर से जो राजनीतिक जो नेता है, राजनीतिज्ञ जो है, उन्हें बहुत ही एडेप्ट होना चाहिए। किस बारे में? कि वे अपनी व्यक्तिगत जीवन को, प्राइवेट लाइफ को मीडिया से हमेशा दूर रखे। इसमें उस राजनीतिज्ञ को बहुत चतुर होना चाहिए, बहुत निपुण होना चाहिए, उसे पारंगत होना चाहिए। तो अडेप्ट, स्किलफुल और एक्सपर्ट का अगला एडवांस लेवल वर्ड था। अब आगे एक बहुत अच्छा शब्द हम ले रहे हैं, एड्रॉइट। क्लियर? एड्रॉइट का मीनिंग भी है very skilful and quick in thoughts, behaviour and action. अब यहां भी देखिए, कोई व्यक्ति एक्शन में, व्यवहार में और सोचने में भी बहुत ही क्विक है और साथ में दक्ष यानी स्किलफुल है। हिंदी में कह सकते हैं निपुण है, दक्ष है, सयाना है। क्लियर? प्रवीण है, चतुर भी कह सकते हैं। जैसा कि यहां पे एक पहला मीनिंग है, Mrs Indira Gandhi was a remarkably adroit and determined politician. अगर हम अपने देश की पूर्व प्रधानमंत्री के बारे में अब अगर जानते हो, मिसेस इंदिरा गांधी जी के बारे में, वो वाकई में एक उल्लेखनीय तरीके से रिमार्केबली एड्रॉइट थी और साथ में उनके अंदर एक बहुत डिटर्मिनेशन पावर था एक राजनीतिज्ञ के रूप में। अगला सेंटेंस, ही सून, इसको बिकेम कर लीजिए क्योंकि ये पास्ट में होना चाहिए। He soon became adroit at dealing with difficult people. शीघ्र ही वह जो डिफिकल्ट लोग थे उनको डील करने में निपुण बन गया।
क्योंकि अगर ये प्रेजेंट इंडेफिनिट होता तो एस लगता, पास्ट इंडेफिनिट ही सून, मीनिंग भी पास्ट में ही जा रहा है। He soon became adroit at dealing with difficult people, कि जल्दी ही वह जो कठिन स्वभाव वाले व्यक्ति, जो डिफिकल्ट लोग थे, उनको डील करने में बहुत निपुण बन गया। तो इस तरीके से एड्रॉइट एक अच्छा शब्द। अगला डेक्सटेरस, खास तौर से अगर आप अपने हाथों को बहुत निपुणता के साथ यूज करने में सक्षम हैं तो उसे डेक्सटेरस कहते हैं। कुछ लोग दोनों हाथों से काम कर सकते हैं तो डेक्सटेरस, जैसे आपने देखा होगा कई बार सर्कस में दोनों हाथों से बाल उछालते रहते हैं, they are very dexterous. Clear meaning देखिए, very skilful and clever in using your hands और सॉल्विंग ए प्रॉब्लम। क्या आप अपने हाथों को यूज करने में बहुत स्किलफुल एक्सपर्ट हैं, या फिर किसी प्रॉब्लम को हल करने में, सॉल्व करने में भी आप काफी चतुर हैं और स्किलफुल हैं। जैसे कि दक्ष कुल या दोनों हाथों से काम करने में जो निपुण है, जो चतुर है, उस व्यक्ति को डेक्सटेरस कह सकते हैं। पहला सेंटेंस है he is a dexterous surgeon. Surgeon का मतलब डॉक्टर जो ऑपरेशन करता है, ठीक है, इसे सर्जन कहते हैं, जो सर्जरी करने में एक्सपर्ट है। It means उसके हाथ काम करने में बहुत ही दक्ष है, शीघ्रता से भी काम करता है और स्किलफुली काम करता है। तो he is a dexterous surgeon who had so far operated on several heart patient. बहुत ही डेक्सटेरस सर्जन है और बहुत से जो हृदय के जो मरीज है, जो हार्ट पेशेंट है, उनके ऑपरेशन वह कर चुका है। अगला sentence, I appreciate a dexterous handling of the crisis, कि जो क्राइसिस आया, जो एक सिचुएशन थी, जो बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन थी, उसको हैंडल कर जो उसने किया, मैं उसको डेक्सटेरस हैंडलिंग थी उसकी, उसको अप्रिशिएट करता हूं। So I appreciate her dexterous handling of the crisis, यानी समस्या का जो डेक्सटेरस हैंडलिंग की उसकी मैं तारीफ करता हूं। तो डेक्सटेरस बहुत अच्छा शब्द, खासतौर से जो हाथों से काम करने में दक्ष है और जो समस्या को सुलझाने में भी निपुण है, वह व्यक्ति कहलाता है। निम्बल, अब देखिए निम्बल का मतलब फुर्तीला भी होता है, पर यहां दो मीनिंग है। देखिए जैसा कि दोनों दिया हुआ, ऑफ माइंड दिमाग से, और दिमाग से क्या हो गया व्यक्ति बुद्धि वाला होगा, तीव्र होगा, तेज होगा। मीनिंग देखिए, able to learn and understand things quickly and easily, कि चीजों को, सिचुएशन को समझने में जो आसानी से समझ लेता है, इजीली समझ लेता है और क्विकली तेजी से समझ लेता है, वह व्यक्ति निम्बल है, दिमाग से निम्बल है। इसके अलावा दूसरा मीनिंग है able to move one's fingers, hands, legs quickly and easily. जैसे कुछ लोग स्वेटर बुनते हैं, नीटिंग करते हैं, तो या एम्ब्रॉयडरी का काम करते हैं, सिलाई का काम करते हैं, तो हमने देखा कि उनकी फिंगर्स कितना तेजी से चलती है। So they have got very nimble fingers, जो उनकी फिंगर्स हैं वो क्या है, बहुत निम्बल है। तो उसी से है Even at the age of 60, कि 60 साल की उम्र में भी Hema Malini's nimble feet show what a great dancer she still is, कि 60 साल की उम्र में भी हेमा मालिनी कितने निम्बल जो उनके फीट हैं, जो पाँव हैं, जो डांस करती है, बहुत अच्छा डांस करती है, तो करने में कितना निपुण है, कितना फुर्ती से वो करती है। तो इसलिए Hema Malini's nimble feet show what a great dancer she still is, अभी भी एट द एज ऑफ 60 कितना फुर्ती से, चपलता से, चुस्तता से वह डांस कर लेती है। और लास्ट सेंटेंस देखिए, her nimble fingers make knitting seem very easy, कि जो उसकी निम्बल फिंगर्स है, जो फटाफट फटाफट चलती हैं, तो उनके लिए जो नीटिंग में बहुत ही आसान दिखती है, because she has got very nimble fingers. ठीक, तो इस तरीके से यदि कोई व्यक्ति अंगुलियों से, हाथों से, पाँव से, शारीरिक तौर से बहुत फुर्तीला है, चपल है, इट मीन्स वह निम्बल है काम को करने में। लेकिन साथ में दिमाग से निम्बल होने का मतलब किसी चीज़ को सीखने में, समझने में बहुत तेज़ी से और आसानी से समझ लेता, तो बुद्धि से भी निम्बल होता है। अगला शब्द है प्रेफिशिएंट। पहले इसका प्रोनाउंसिएशन देखिए। मैंने बहुत से लोगों को इस शब्द को प्रोफिशिएंट बोलते देखा है। This is not proficient. मैं आपको यहां बताना चाहूंगा, पी आर ओ से बहुत से शब्द शुरू होते हैं। ये पी आर ओ प्रे भी है, प्रो भी है। कब इसका प्रोनाउंसिएशन प्रो होता है और कब इसका प्रोनाउंसिएशन प्रे होता है। प्रोजेक्ट भी होता है और प्रोजेक्ट भी होता है। स्पेलिंग इज सेम, यानी कहने का मतलब इसका ही दो तरीके से प्रोनाउंसिएशन है, एक नाउन के रूप में, एक वर्ब के रूप में। नाउन के रूप में हम इसे प्रोजेक्ट कहेंगे, वर्ब के रूप में इसे प्रोजेक्ट कहेंगे। ठीक ऐसे ही ये पी आर ओ कितने तरीके से उच्चारण किया जाता है। अगर ऐसे उच्चारण आप सीखना चाहते हैं तो yuwam की हाई ये जो लर्न करेक्ट प्रोनाउंसिएशन जो बुक है इसको आप खरीदिए और इस तरीके के वर्ड्स सेपरेट लिस्ट दिए पी आर ओ, कब इसका प्रोनाउंसिएशन प्रे होता है कब इसका प्रोनाउंसिएशन प्रो होता है, वो आप इस बुक में देख सकते हैं। क्लियर है? तो आइए, this is not proficient, this is proficient and not cient, shunt, proficient. Meaning है very good and skillful at doing something well, किसी काम को करने में बहुत अच्छा है, बहुत स्किलफुल है, तो इसे कहेंगे हम लोग हिंदी में प्रवीण और निपुण, जैसा कि यहां पर लिखा गया है। अब आप चूंकि किसी शब्द को सेंटेंस में लंबे समय तक याद रख सकते हैं, तो सेंटेंस में इसका मीनिंग देखिए, he is a tourist guide and is proficient in several foreign languages, कि वह एक टूरिस्ट गाइड है, जो यात्री आते हैं बाहर से, उनको अलग-अलग, अ, अ, चीज़ें विजिट करवाता है और दिखाता है। इसीलिए वह बहुत सी भाषाओं में प्रोफिशिएंट है, यानी वह बहुत सी भाषा में प्रवीण है, निपुण है, यानी वह बहुत सी भाषाएँ बहुत अच्छे से बोल सकता है, उन ब-, बहुत सी भाषाओं में वह एक्सपर्ट है। अगला सेंटेंस देखिए, there is one way to become proficient at anything. कोई भी काम को करने में अगर आप प्रवीण बनना चाहते हैं या निपुण बनना चाहते हैं तो एक ही रास्ता, वो क्या है? प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस, अभ्यास और अभ्यास। जितना आप प्रैक्टिस करेंगे, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप उस कार्य को करने में प्रोफिशिएंट बन जाएँगे। So not proficient, proficient बन जाएँगे। अगला सेंटेंस है, you can become very proficient at computer language programming within 6 months. कि 6 महीने के अंदर आप कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो है उसमें बहुत प्रोफिशिएंट बन सकते हैं। ये हो गया प्रोफिशिएंट। अब अगला और लास्ट मीनिंग है virtuoso. Virtuoso, क्लियर? इस virtuoso ये अपने आप में एडजेक्टिव भी है, जैसा कि यहां मैंने लिखा है, और ये अपने आप में नाउन भी है। जब हम लोग इसका मीनिंग एडजेक्टिव के रूप में देखते हैं तो मीनिंग है शोइंग एक्सट्रीमली ग्रेट स्किल, बहुत ज्यादा स्किल का दिखाने वाला व्यक्ति जिसमें बहुत ज्यादा स्किल है। जैसे कि ए virtuoso परफॉर्मेंस, कि एक बहुत अच्छा performance, a virtuoso pianist, pianist जो पियानो बजाता है, या म्यूजिशियन, virtuoso म्यूजिशियन। तो ये इन नाउन के पहले एडजेक्टिव के रूप में यूज हो गया, और जब नाउन के रूप में यूज करेंगे तो मीनिंग है a person who does something in a very skilful way, एक व्यक्ति जो किसी काम को बहुत ही स्किलफुल तरीके से करता है, जैसे कि एक कंप्यूटर virtuoso, it means उसे कंप्यूटर चलाने में बहुत अच्छी स्किल एंड नॉलेज और एक्सपर्ट है कंप्यूटर चलाने में। इस वर्चुओ से, virtuoso से एक नाउन बन जाता है वर्चुओसिटी, ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन बन जाता है virtuoso से। क्लियर? तो ये सभी शब्द थे स्किलफुल एंड एक्सपर्ट के सिमिलर वर्ड। एक बार मैं इसका पुनः आपको रिवीजन करवा दूं, और इस एक्सपर्ट ये दोनों बेसिक लेवल वर्ड है। अगर आप एडवांस लेवल वर्ड्स पर जाएं और किसी व्यक्ति के काम करने की दक्षता का, उसकी निपुणता, जिसको काम करना बहुत होशियार है, तेज है, और कहना चाहिए जल्दी से कर लेता है, तो हम उन्हें कह सकते हैं adept, adroit, deft, dexterous, apt, nimble, astute, proficient, ingenious and virtuoso. सारे के सारे शब्द competitive examination point of view से काफ़ी महत्वपूर्ण है, चाहे वो SSC हो, Bank PO हो, सीडीएस, एनडीए हो, क्लैट या कैट जैसा एग्जामिनेशन हो, या फिर अगर आपका इंटरेस्ट है कि आप बहुत अच्छे शब्द सीखें और अच्छा स्टैंडर्ड लिटरेचर पढ़ें, बहुत प्रभावशाली अंग्रेजी बोलें, तो आपको इन शब्दों का अच्छा ज्ञान, इनकी अच्छी जानकारी होना अत्यंत आवश्यक है। आप रेगुलरली अच्छा न्यूज़पेपर पढ़ें, अच्छा लिटरेचर पढ़ें, इन वर्ड्स का डे टू डे लाइफ में जो कि अलग-अलग सिचुएशंस में इनका प्रयोग किया जाता है, उन सिचुएशंस को सेंटेंसेस में समझिए। और यदि आप हमारे ऑनलाइन कोर्स के रेगुलर स्टूडेंट हैं तो आपको इन शब्दों की पीडीएफ फाइल अवेलेबल है, आप इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर लीजिए, उनको सीखिए। साथ ही यदि आप चाहें तो ये सभी शब्द अल्फाबेटिकली, आई सेड अल्फाबेटिकली, हमारी हाई लेवल वोकेबुलरी की बुक में दिया गया है। आप इस बुक को खरीद लीजिए ऑनलाइन, ताकि आप सभी शब्दों को अल्फाबेटिकली ऑर्डर में भी सीख सकें। Okay, thank you very much, have a nice day.